नमस्कार दोस्तों, मैं शिवशंकर शर्मा और Diksha academy Mundra YouTube channel में आप सभी मित्रों का फिर से स्वागत है। सेवन्थ क्लास का फर्स्ट चैप्टर हम करवा रहे हैं। आज जो हम करा रहे हैं वो है exercise 1.3। तो 1.3 का इंट्रोडक्शन हमने पहले वाले वीडियो में करा दिया था और हमने पहले वाले जितने भी वीडियो हैं बहुत अच्छे से समझाने की कोशिश की है। तो अगर आपको 1.3 करनी है तो इससे पहले आप पहले वाले जितने भी वो वीडियो हैं उनको देख लीजिए ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। तो पहले वाला क्वेश्चन है, इसके कुछ पार्ट में कराऊंगा आपको। तो देखो इसमें बोल रहा है find each of the following products, तो हमें प्रोडक्ट्स फाइंड करनी है। तो सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, थ्री मल्टीप्लाई है माइनस वन, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था प्लस को मल्टीप्लाई करते हैं माइनस से तो आंसर आएगा माइनस में। तो थ्री वन जा थ्री और माइनस का थ्री, क्यों? क्योंकि थ्री प्लस का है और वन माइनस का है। तो जो हमारा फॉर्मूला बनेगा plus multiply minus equal to minus, ये वाला रूल हम यूज करेंगे, ठीक है। ऐसे ही सबको मल्टीप्लाई करते रहेंगे। जैसे ये वाला नंबर है तो इसमें दोनों माइनस के हैं लेकिन बीच में क्या है, जीरो। तो जीरो को अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे ना तो क्या हो जाएगा, सारा जीरो हो जाएगा। देखो थोड़ा बड़ा कर देता हूं मैं इसको, ठीक है, अब और अच्छे से आपको दिखेगा। अब देखो जैसे ये माइनस फिफ्टीन है और ये जीरो है और ये माइनस एटीन है, ठीक है। तो ये यहाँ पे क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो जीरो हो जाएगा तो क्या होगा, सारे का आंसर जीरो हो जाएगा। फिर इस वाले को देखो, माइनस ट्वेल्व माइनस इलेवन, तो माइनस और माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, ठीक है। तो ये प्लस हो गया, इलेवन और ट्वेल्व की मल्टीप्लाई करेंगे, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व टू, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व और वन थर्टीन, और मल्टीप्लाई हो गया टेन। तो लास्ट में मल्टीप्लाई क्या आएगा, वन थ्री टू जीरो, ये आ गया इसका, ठीक है। तो इसी तरीके से हम सबको करते जाएंगे। जे वाला देखो, जे वाले में क्या है, ये माइनस का थ्री है, माइनस का सिक्स है, माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे, सिक्स थ्री जा एटीन, और फिर ये माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे और मल्टीप्लाई में रहेंगे टू वन जा टू प्लस का, तो एटीन टू जा थर्टी सिक्स प्लस का हो जाएगा, समझ गए। तो इस तरीके से यूनिट बना बना के आप इसको सॉल्व कर लोगे। अब ये बोल रहा है वेरीफाई करो इसको, ठीक है। सेकंड का जो फर्स्ट वाला है इसको हमें क्या करना है, वेरीफाई करना है। तो देखो कैसे करेंगे, पहले 18 दिया हुआ है और फिर ब्रैकेट में दिया हुआ है सेवन प्लस माइनस थ्री, यही दिया हुआ है, और ब्रैकेट बंद है, और फिर इक्वल टू एटीन मल्टीप्लाई सेवन और प्लस एटीन मल्टीप्लाई माइनस थ्री, इस तरीके से दिया हुआ है, ठीक है। तो इसको हमें सॉल्व करना है। तो देखो बिल्कुल सिंपल सा है, ज़्यादा कुछ हार्ड नहीं है। यहाँ पे क्या करेंगे, पहले 18 को ऐसे का ऐसा लिख लेते हैं, सेवन और थ्री को सोल्व करेंगे, सेवन प्लस का है और थ्री माइनस का है, क्या बचा, प्लस का फोर, ठीक है। और इधर 18 इंटू सेवन और प्लस 18 इंटू माइनस थ्री। अब हम क्या करते हैं, अब हम इनको मल्टीप्लाई कर देते हैं। देखो भाई पहला 18 मल्टीप्लाई 4, तो 18 मल्टीप्लाई 4 कितना आ गया 72। इस साइड में आ गया हमारा आंसर 72, ठीक है। अब उस साइड का देखते हैं, उस साइड में मैं कैंसिल करता हूँ, फिर 18 इंटू सेवन, एटीन और मल्टीप्लाई 7, तो ये कितना आ गया हमारा 126। तो इस साइड में आ गया हमारा 126। और अब ये देखो प्लस और माइनस माइनस हो जाएगा। अब 18 इंटू थ्री कर देते हैं, 18 इंटू थ्री कितना होता है 54, ठीक है। मैं करके दिखाता हूँ, 18 और मल्टीप्लाई 3, ठीक है, 54 आ गया। ये कर दिया हमने माइनस का 54। अब यहाँ पे हमारा 72 था और उधर क्या है 126 माइनस 54। अब 122, 126, ठीक है, ये कितना है 126 और माइनस कितना कर दें 54, तो हमारा कितना आ जाएगा 72। तो इधर भी कितना आ गया हमारा 72, ठीक है। तो दोनों साइड इक्वल आ गई और ये ही हमें क्या करना था, वेरीफाई करना था। इसी तरीके से इस क्वेश्चन को भी वेरीफाई कर देंगे, ठीक है। सेम पैटर्न रहेगा, कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं रहेगा। सेकंड का जो बी पार्ट है, ठीक है, क्या करना है, पहले इन दोनों को ऐड कर दो, 6 और 4 दोनों माइनस के हैं, तो दोनों माइनस के हैं तो कितना हो जाएगा माइनस का 10 हो जाएगा। फिर 21 को 10 से मल्टीप्लाई करेंगे और फिर इनको अलग अलग कर देंगे, ठीक है। फिर थर्ड का फर्स्ट पार्ट में क्या बोल रहा है, फॉर एनी इंटीजर ए, कोई इंटीजर ए है, what is minus a into a equal to, किसी भी इंटीजर ए को माइनस वन से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हो जाएगा, माइनस का आंसर आ जाएगा, माइनस माइनस ए हो जाएगा, समझ गए, क्या हो जाएगा माइनस ए हो जाएगा। अब ए कुछ भी हो, मान लो सपोज करो ए की वैल्यू है 6 या फिर है माइनस सिक्स, अब 6 को मल्टीप्लाई करेंगे किससे, माइनस वन से, तो क्या आ जाएगा माइनस सिक्स, और इधर मल्टीप्लाई करेंगे माइनस वन से तो क्या आ जाएगा माइनस माइनस प्लस सिक्स, ठीक है। तो सिंबल चेंज हो जाएगा कुछ भी हो, ठीक है। तो इंटीजर जो ए है उसको अगर हम माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो इंटीजर ए का क्या होगा, सिंबल जो है वो चेंज हो जाएगा। फिर थर्ड का सेकंड पार्ट है, थर्ड के सेकंड पार्ट में बोल रहा है determine the integer whose product is minus one. तो आप ऐसा इंटीजर बताओ, ठीक है, जिसकी प्रोडक्ट जो है वो माइनस वन होगी इक्वल टू माइनस ट्वेंटी टू। तो हमें एक ऐसा इंटीजर ढूंढना है whose product with minus one, minus one के साथ उसकी प्रोडक्ट करेंगे तो क्या आएगा माइनस ट्वेंटी टू। तो हम माइनस वन को मल्टीप्लाई कर देंगे ट्वेंटी टू से, तो ये माइनस का ट्वेंटी टू आ जाएगा। यहाँ माइनस वन को मल्टीप्लाई करेंगे माइनस थर्टी सेवन से, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, थर्टी सेवन आ जाएगा। और यहाँ माइनस वन का जीरो आ रहा है तो जीरो से ही मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है।
तो इसी तरीके से सिंपल प्रोडक्ट्स आपको कर करके देखनी है। Find the product using suitable property, यहाँ पे सुटेबल प्रॉपर्टी यूज करनी है। जैसे फर्स्ट वाला देखो, फर्स्ट वाले में क्या है, यहाँ पे भी माइनस फोर्टी एट है और यहाँ पे भी माइनस फोर्टी एट है। हम क्या करते हैं, इसमें माइनस फोर्टी एट कॉमन ले लेते हैं। अब अंदर क्या बच गया, एक तो ट्वेंटी सिक्स बच गया और इधर क्या बच गया, माइनस का थर्टी सिक्स। तो ट्वेंटी सिक्स में से थर्टी सिक्स गया, माइनस का टेन, तो minus forty eight multiply minus ten, और फोर्टी एट और टेन कितना हो जाएगा, फोर एट जीरो, और माइनस माइनस हो जाएगा प्लस। इस तरीके से सुटेबल आइडेंटिटी आपको यूज़ करनी है, बिल्कुल सिंपल तरीके से, ठीक है। फिर जैसे ये है, इसमें बना भी सकते हो, ठीक है, और नहीं बनाना चाहते हो तो डायरेक्ट भी कर सकते हो। जैसे माइनस सेवनटीन और माइनस ट्वेंटी नाइन है, तो माइनस सेवनटीन है ना, और माइनस ट्वेंटी नाइन को अलग अलग कर लो, माइनस थर्टी और प्लस वन, ऐसे भी कर सकते हो। तो क्या है, सिंपल हो जाएगा थोड़ा। और ट्वेंटी नाइन से डायरेक्ट करना है तो सेवनटीन को ट्वेंटी नाइन से कर दो, ठीक है। अब इसमें क्या है, सेवनटीन को और थर्टी से करेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, और सेवनटीन इंटू थर्टी और प्लस सेवनटीन, ठीक है। और ये क्या है, माइनस का था तो इधर ये माइनस आ जाएगा सेवनटीन, ये हो गया फाइव वन जीरो और माइनस सेवनटीन। अब इसको माइनस कर दो, फाइव वन जीरो और माइनस कर दो वन सेवन, तो कितना आ जाएगा फोर नाइन्टी थ्री। यहाँ पे आ गया हमारा फोर नाइन्टी थ्री। तो इस तरीके से इन सभी क्वेश्चंस को आप सूटेबल आइडेंटिटी या कोई भी प्रॉपर्टी यूज़ करके जो हमने पढ़ी है अभी तक उसका यूज़ करके सोल्व कर देंगे। अब सिक्स्थ का क्वेश्चन देखो भाई, सिक्स्थ में क्या बोल रहा है, a certain freezing process required that room temperature will be lowered from 40 degree Celsius at the rate of 5 degree Celsius per hour. अब हर घंटे में 5 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर जो है वो कम होता जा रहा है, तो what will be the room temperature 10 hour after, 10 घंटे बाद कितना होगा। तो देखो एक घंटे में कितना हो रहा है 5 डिग्री सेल्सियस, तो 10 घंटे में कितना होगा 5 इंटू टेन डिग्री सेल्सियस, तो कितना हो जाएगा 50 डिग्री सेल्सियस। तो 50 डिग्री सेल्सियस माइनस कर देंगे, तो 40 में से माइनस करो क्योंकि टेम्परेचर डाउन जा रहा है, तो ये आ गया माइनस टेन डिग्री सेल्सियस। समझ गए, 10 घंटे में कितना टेम्परेचर गिर जाएगा, माइनस टेन डिग्री सेल्सियस पे पहुंच जाएगा। फिर सेवन्थ का देखो, सेवन्थ के क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, अब ये एप्लीकेशंस आ गई, अभी तक हम कैलकुलेशन सीख रहे थे, अब एप्लीकेशन मतलब इन कैलकुलेशन का कहाँ पे यूज होगा, ठीक है। In a class test containing 10 question, 10 question हुए, 5 marks are awarded for every correct answer, और सही आंसर के लिए 5 नंबर मिल रहे हैं और गलत के लिए माइनस टू, ठीक है, incorrect answer, and 0 for question not attempt, और नहीं किया तो उसके लिए 0।
तो देखो Mohan get four correct and five six incorrect, तो फोर करेक्ट है, करेक्ट के लिए मिल रहे हैं पाँच नंबर, और छः क्या है इनकरेक्ट, तो ये छः माइनस कर देंगे, छः इंटू माइनस टू दिया हुआ है, अगर यहाँ पे प्लस लगा रहे हो तो इधर माइनस टू लिख दो, ठीक है, और इक्वल टू इनका निकाल दो, फाइव फोर जा ट्वेंटी और माइनस ट्वेल्व, कितने बच गए, आठ नंबर आए पहले वाले को, समझे। फिर दोबारा देखो अगर नहीं समझ में आया तो रश्मि गेट फाइव करेक्ट, पाँच सही किए इसने और पाँच के लिए पाँच नंबर मिल रहे हैं, ठीक है, five correct answer and five incorrect, और फाइव जो है इसके इनकरेक्ट हैं, इनकरेक्ट के लिए माइनस टू मिल रहे थे, ठीक है। अब इनको जोड़ दो, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव माइनस टेन, कितने नंबर आए, पंद्रह, रश्मि को कितने आए, पंद्रह। फिर Hina got two correct and five incorrect answer out of seven question she attempt, what is her score, ये वाला आप अपने आप निकालो, सेम ऐसे ही क्वेश्चन करना है पहला और दूसरे की तरह, ठीक है। फिर एट्थ का क्वेश्चन क्या बोल रहा है, a cement company earn a profit of rupees eight per bag of white cement sold and loss of five per bag of grey cement sold. अब देखो यहाँ पे सेम है क्वेश्चन पहले वाले जैसा, लेकिन पैटर्न चेंज कर दिया। अब एक बैग तो है व्हाइट, ठीक है, और एक बैग है ग्रे। अब व्हाइट पे क्या हो रहा है, आठ रुपये का प्रॉफिट हो रहा है और ग्रे पे फाइव रुपये का लॉस हो रहा है, ठीक है। अब क्वेश्चन पढ़ो, the company sell three thousand bag, एक कंपनी ने तीन हज़ार बैग बेचे व्हाइट, ठीक है, तो थ्री थाउजेंड इंटू एट इतना हो गया प्रॉफिट, और पाँच हज़ार बैग बेचे ग्रे कलर के, तो फाइव थाउजेंड और मल्टीप्लाई फाइव इतना हुआ लॉस। तो बोल रहा है उसका प्रॉफिट या लॉस कितना हुआ, तो जितना प्रॉफिट हुआ उसमें से लॉस माइनस कर दो, आंसर आ जाएगा। तो ये हो गया ट्वेंटी फोर थाउजेंड और ये माइनस करेंगे फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। तो देखो भाई लॉस कितना हुआ, हज़ार रुपये का लॉस हुआ, माइनस थाउजेंड, ठीक है, क्यों, चौबीस हज़ार रुपये उससे प्रॉफिट हुआ था और पच्चीस हज़ार का उसे हो गया लॉस, तो हज़ार रुपये ज़्यादा हो गया ना लॉस, तो हज़ार रुपये का लॉस हुआ। इस तरीके से ये क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। फिर सेकंड में क्या बोल रहा है, what is the number of white cement bag it must sell to have neither profit nor loss. अब ये सफ़ेद जो बैग है वो कितने और बढ़ा दे कि ना तो उसे प्रॉफिट हो और ना ही लॉस हो। If the number of grey bag sold is sixty four hundred bag, अगर वो क्या है ग्रे बैग जो है वो चौंसठ सौ बैग खरीद रहा है, तो देखो ग्रे बैग पे लॉस कितना हो रहा है, पाँच रुपये का, तो सिक्सटी फोर को फाइव से मल्टीप्लाई कर देते हैं। अब देखो सिक्स फोर डबल ज़ीरो और ये कर देते हैं मल्टीप्लाई किससे, फाइव से, तो ये कितना आ गया हमारा बत्तीस हज़ार। तो लॉस कितना हुआ उसे, थर्टी टू थाउजेंड का। इतना लॉस हो गया। अब वो बोल रहा है कितने वाइट बैग बेचे। अब वाइट बैग में कितना हो रहा है, देखो एट, और मान लो टोटल बैग बेचे वो वाइट एक्स, या मतलब डब्लू लिख दो, डब्लू से वाइट होता है ना, तो एट को जितने भी वाइट बैग बेचने उतने, और कितना नो लॉस नो प्रॉफिट, तो बत्तीस हज़ार रुपये का होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि इतने रुपए का लॉस हो चुका और इतने रुपए का प्रॉफिट होगा तब वो बराबर आएंगे। तो डब्लू यानी टोटल बैग इधर रख लो और बत्तीस हज़ार डिवाइड बाई एट। अब माइनस करके देखो, ठीक है, बत्तीस हज़ार को हम डिवाइड कर देते हैं किससे, एट से, बत्तीस हज़ार डिवाइड बाई एट, और ये कितना आ गया हमारा चार हज़ार। तो यानी उसको सॉरी, अब ये बत्तीस हज़ार को मैं आठ से काट देता हूँ तो कितना आ गया फोर थाउजेंड। यानी वाइट बैग कितने बेचेगा, चार हज़ार रुपये बेच, चार हज़ार बैग बेचेगा, तब उसका नो प्रॉफिट और नो लॉस होगा। अब एक बार दोबारा ध्यान से समझ लो इस क्वेश्चन को। <clears throat> देखो <clears throat> अभी क्या बोल रहा है, वाइट बैग पे उसे हो रहा है फ़ायदा आठ रुपये का और ग्रे बैग पे उसे लॉस हो रहा है पाँच रुपये का। तो बोल रहा है कि उसने चौंसठ सौ ग्रे बैग बेच दिए हैं। अब बोल रहा है कितने वाइट बैग बेचे कि उसे ना प्रॉफिट हो ना लॉस हो। तो देखो आठ रुपये का फ़ायदा हो रहा है टोटल, ठीक है, आठ रुपये का फ़ायदा हो रहा है वाइट पे, तो वाइट के साथ आठ का मल्टीप्लाई किया और बत्तीस हज़ार रुपये आना चाहिए, ठीक है ना। तो अब एट से डिवाइड कर दिया तो वाइट बैग आ गए चार हज़ार, यानी चार हज़ार अगर वाइट बैग बेच देगा तो प्रॉफिट और लॉस उसका बराबर हो जाएगा, समझ गए, नो प्रॉफिट होगा नो लॉस होगा। <clears throat> फिर है नाइन्थ क्वेश्चन। नाइन्थ क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, replace the blank with a integer to make it a true statement. इस स्टेटमेंट को ट्रू बनाने के लिए यहाँ पे कोई इंटीजर लिखो। अब देखो थ्री को किससे मल्टीप्लाई करें ट्वेंटी सेवन आएगा, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, तो यहाँ पे हम माइनस नाइन लिख देते हैं, ठीक है, क्यों, क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन। अब फाइव को किससे मल्टीप्लाई करें थर्टी फाइव आए, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, लेकिन माइनस का है तो हमें माइनस का सेवन चाहिए, ठीक है, यहाँ पे प्लस का है, अब एक माइनस है हमारे पास और एक माइनस और ले लेंगे। अब वन थर्टी टू को अगर नहीं समझ में आ रहा किससे मल्टीप्लाई करें तो तुम क्या करोगे, वन थर्टी टू को डिवाइड कर दो ट्वेल्व से, सीधा आंसर आ जाएगा तुम्हारा, क्या आ गया इलेवन, तो यहाँ पे आप इलेवन रख दो, इलेवन और ट्वेल्व को मल्टीप्लाई करते हैं तो वन थर्टी टू आता है। फिर यहाँ पे सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स होता है, यहाँ पे सेवन लिख दो, ठीक है। तो ये हो गया हमारा exercise 1.3 कंप्लीट। इसके सारे क्वेश्चन मैंने करा दिए, आशा करता हूँ आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। अब इनको विद स्टेटमेंट अपनी नोटबुक में दोबारा करके देखें, अगर किसी क्वेश्चन में डाउट आ रहा है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो दोस्तों के साथ शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel Diksha academy Mundra, ठीक है, Diksha academy Mundra ये रहा। Thank you friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।